अब एक प्रश्न पूछा जा रहा है जिसका मैं कि क्या दिल्ली में बाड का खत्रा है इसको दो फैक्टर से देखना पड़ता है एक तो यह कि दिल्ली के अपने अंदर कितनी बारिश हो रही है और दूसरा दिल्ली में बाड का खत्रा जो है वो केवल दिल्ली की अपनी बारिश पे कम dependent है उपर से हर्याना से यमना में जो पानी हर्याना में भी हिमाचल परदेश से हर्याना में आता है और यहां से जो दिल्ली में पानी आता है यमना के अंदर वो जो पानी छोड़ा जा चाहूंगा कि 1978 में एक बार बाढ़ आई थी जब 7 लाख क्यूसेक पानी हतने कुंड पे छोड़ा गया था और 207.49 मीटर ये मीटर ओर्ड रेल्वे ब्रिज पे यमना कस्तर हो गया था यह 1978 में बता लेकिन उसके बाद हमने यमना पर बंद बना दिये कई सारे स्टेप्स उठाए गए 2013 में आठ लाख क्यूसेक पानी छोड़ा गया 207.32 mm तक यमना पहुंची मीटर तक यमना का लेवल पहुंचा लेकिन बाढ़ नहीं आई 2013 में 2019 में 8.28 लाक क्यूसेक पानी छोड़ा गया और 206.6 mm तक मीटर तक यमना रेलवे ब्रीज पे वो पहुंचा लेकिन बाढ़ नहीं आई तो अभी कि कल सुबह 45,000 क्यूसेक पानी यमना में छोड़ा कल रात को 3,000,000 क्यूसेक पानी छोड़ा उसके बाद कम होना चालो गया आज सुबह से 2,500,000 क्यूसेक पानी छोड़ा गया CWC के लगातार हम टच में हैं Central Water Commission के और कहा जाता है कि उनकी जो प्रेडिक्शन है वो reasonably accurate हमारे दिल्ली के सरकार के जो एक्सपर्ट्स हैं वो बता रहे हैं वो reasonably accurate मानी जाती है CWC के हिसाब से अभी इस वक्त दिल्ली में 203.58 मीटर तक हमारा लेवल पहुँचा यमना का कल सुबह 205.5 मीटर तक पहुँचेगा और जो वेदर की प्रेडिक्शन अगले कुछ दिनों की हैं उसके हिसाब से यमना का स्तर बहुत जादा बढ़ने की उमीद अभी फिलाल नहीं है तो फ्लड को फ्लड की सिचुएशन आएगी ऐसा लगता नहीं है according to the predictions made by the experts पर फिर भी अगर कुछ ऐसा होता है तो हम उसके लिए तयार है वेदर फोरकास्ट के उपर भी नजर है वहां से जो पानी छूट रहा है उसके उपर भी हम लोगों की नजर है 206 मीटर अगर क्रॉस करेगा तो हम इवेक्वेशन चालू कर देंगी वेक्वेशन भी जो बिल्कुल यमना के टट के उपर आसपास लोग रह रहे हैं जुगी बस्तियों के ऐसे 41,000 लोगों को इडेंटिफाई किया गया है उनके लिए रिलीफ कैम्प्स बना लिए गए है अगर जरूर पड़ेगी तो उनको वहाँ पर शिफ्ट करके उनको रियाबिलिटेशन कैम्प्स में हम लोग ले जाएंगे